हाथ रसकान में कॉंग्रेस के नेतर राहूल गांदी ने एक बार फिर उत्तरपदेश की योगी सरकार पर निशाना साधा है राहूल गांदी ने इस घटना में सरकार के रवईये पर सवाल उठाए हैं और सरकार के तोर तरीकों को अमानविये और अनैतिक करार दिया है उन्हें कहा कि सरकार पीडित परिवार की रक्षा करने की जगह है अपराधियों को बचाने में लगी हुई है राहूल गांदी ने आरोप लगा है कि देश भर में महिलाओं पर हो रहे अन्याय के खलाफ आवाज उठाना चाहिए लाखों महिलाएं इस समय सरकार की तरफ देख रही हैं सरकार अपना काम नहीं कर रही है ये बात कॉंग्रेस आंसद राहूल गांदी ने कही है जैसे आप जानते हैं कुछ दिन पहले मैं हाथ प्रस गया जाते वाक्त मुझे रोका गया पहली बार अरेस्ट कर दिया गया दूसरी बार मैं चला गया मुझे बात समझ नहीं आई, मुझे रोका क्यों जा रहा है, मुझे उस परिवार से मिलने क्यों नहीं दिया जा रहा है, उनकी बेटी के हत्या होगी, उनकी बेटी का बलत का मुझे क्यों रोका जा रहा है, जैसे मैं उस घर के अंदर पहुचा, जैसे मैंने परिवार से बात करनी शुरू की बात समझे, सरकार ने पीड़ितों पर आक्रमन शुरू कर रखाता, अपराधियों की मदद होता, सरकार का काम नहीं होता है, अपराधियों की रख्षा, सरकार का काम नहीं होता है, सरकार का का काम पीड़ितों को न्याए देने का होता है, अपराधियों को जेल में डालने का होता है, ये काम उत्ते प्रदेश की सरकार नहीं कर रहे ते, इसलिए मुझे रोकर रहे ते, मैं आपके माधियम से कहना चाहत आप अपना काम करना शुरू किजे अप राधियों को जेल में डालने का काम किजे पिरितों को बचाने की और उनकी रक्षा करने का काम शुरू किजे ये सिर्फ एक महिला की कहानी नहीं है ये हिंदुस्तान में लाखों महिलाओं की कहानी है लाकों महिला Osman सरकार की ओर दीख रही हैं और सरकार अपना काम नहीं कर रही हैं हम सब को सरकार पर दबाब डाना है समाज को बदलना है क्योंकि जो हमारी माताएं और बहनों के खिलाफ इस देश में किया जाता है वो सरसर अन्या है